नमस्कार दोस्तों, इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो पहला टेस्ट मैच खेला जा रहा है डे नाइट, उस मैच में विदेश में फिर फिसड्डी साबित हुई है भारतीय बल्लेबाजी। पहले दिन के खेल को खत्म होने के बाद भारत ने 233 रन बनाए हैं छह विकेट गुमाकर। दोस्तों उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा, लेकिन आप इंडियन टीम को पसंद करते हो तो इस वीडियो को Like कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब दोस्तों बात करते हैं कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में चार मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला test match Adelaide cricket stadium में शुरू हो गया है। इस मैच का टॉस भारत के कप्तान विराट कोहली ने जीता था और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था। पहले ही दिन के खेल की बात करें तो यह कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया के नाम रहा। भारतीय टीम की शुरुआत बेहद खराब रही थी। मैच की दूसरी ही गेंद पर ओपनर बल्लेबाज पृथ्वी शॉ मिचेल स्टार्क की गेंद पर बोल्ड हो गए थे। इसके बाद मयंक अग्रवाल और चेतेश्वर पुजारा के बीच बत्तीस रनों की एक छोटी सी साझेदारी हुई थी। इसी के बीच मयंक अग्रवाल भी पैट कमिंस की गेंद पर बोल्ड हो गए। पृथ्वी शॉ जहां अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे, वहीं मयंक अग्रवाल सत्रह रन ही बना पाए। सलामी बल्लेबाज के जल्दी पेवेलियन जाने के बाद चेतेश्वर पुजारा और कप्तान विराट कोहली ने अड़सठ रनों की साझेदारी की। चेतेश्वर पुजारा तैंतालीस रन टीम के सौ रन के स्कोर पर ही नेथन लायन की गेंद पर मार्नस लाबुशेन को कैच थमा बैठे थे। इसके बाद विराट कोहली और अजिंक्य रहाणे ने अट्ठासी रन की साझेदारी की थी, लेकिन टीम के एक सौ अट्ठासी रन के स्कोर पर कप्तान विराट कोहली चौहत्तर रन पर रन आउट हो गए थे। इसके कुछ देर बाद अजिंक्य रहाणे बयालीस रन बना सके और एक सौ छियानवे रन के स्कोर पर पेवेलियन लौट गए। टीम के 206 रन के स्कोर पर हनुमा विहारी 16 रन बनाकर जॉश हेजलवुड की गेंद पर एलबीडब्ल्यू हो गए। भारत की टीम ने पहले दिन का खेल समाप्त होने पर 6 विकेट के नुकसान पर 233 रन बनाए थे। पहले दिन का खेल होने तक क्रीज में रविचंद्रन अश्विन 15 रन बनाकर खेल रहे हैं और रिद्धिमान साहा 9 रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के लिए पहले दिन के खेल में मिचेल स्टार्क ने जहां दो विकेट हासिल किए तो वहीं पैट कमिंस, जॉश हेजलवुड और नेथन लियन ने एक एक विकेट हासिल किया। तो दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि मैं ऐसी क्रिकेट जगत की खबरें लेकर आता रहता हूँ।